तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले चैप्टर फोर मन। तो इसके कवि है विकास परिहार। तो चलिए इनका परिचय देखते हैं। जन्म 1983, गुना, मध्य प्रदेश। परिचय। विकास परिहार ने 2000 से 2006 तक भारतीय वायुसेना को अपने सेवाएं दी। फिर पत्रकारिता के क्षेत्र में उत्तीर्ण के बाद रेडियो से जुड़ा। साहित्य में विशेष रुचि होने के कारण आप नाट्य गतिविधियों से भी जुड़े हुए थे। तो अभी हम पद्य संबंधी देखते हैं। हाइक्यू यह जापान की लोकप्रिय काव्य विधि है। हाइक्यू विश्व की सबसे छोटी कविता जानी जाती है। पांचवें दशक से हिंदी साहित्य ने हाइक्यू को खुले मन से स्वीकार किया है। हाइक्यू कविता पाँच सात पाँच सत्रह वर्ण के ढांचे में लिखी जाती है। प्रस्तुत हाइक्यू में कवि ने अपने अनुभव और छोटे-छोटे विभिन्न घटनाओं को अर्थवाही सीमित शब्दों में प्रस्तुत किया है। तो चलिए आप पोयम देखते हैं।
हाइक्यू की पहली लाइन है, घना अंधेरा चमकता प्रकाश और अधिक।
कवि कहते हैं कि व्यक्ति के हृदय में जब कभी घना अंधेरा आता है तो घने अंधेरे में प्रकाश और अधिक चमकता है, यानी कि दुख एवं संघर्ष की घड़ी में कवि को सुखरूप प्रकाश किरणें तीव्रता से चमकती हुई प्रतीत होती है। प्रतिकूल परिस्थिति में भी कवि को अनुकूल स्थिति दिखाई देती है। तो अगली लाइन है, कहते जाओ पाने की मत सोचो जीवन सारा। कवि कहते हैं कि व्यक्ति को अपने कर्म करने चाहिए, उसे किसी चीज की आस नहीं रखनी चाहिए। व्यक्ति का संपूर्ण जीवन कर्म करते हुए व्यतीत होना चाहिए, उसे फल की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। तो आगे देखते हैं, जीवन नैया मंझधारा में डोले संभाले कौन। प्रस्तुत पंक्ति के माध्यम से कवि कहते हैं कि कभी-कभी ऐसी स्थिति बन जाती है कि व्यक्ति के जीवन रूपी नैया मंझधारा के संघर्षमय स्थिति में हिलकोरे खाते हुए प्रतीत होती है। उस वक्त व्यक्ति के मन में प्रश्न पैदा होता है कि ऐसी स्थिति के घड़ी में उसे कौन संभालेगा। तो आगे देखते हैं, रंग बिरंगी रंग संग लेकर आया फागुन। कवि कहते हैं कि फाल्गुन का महीना अपने साथ रंग बिरंगी रंग लेकर आता है। वह व्यक्ति के जीवन में खुशियों की बहार ला देता है। वह दुख भुलाकर भी हंसी खुशी जीवन की प्रेरणा देता है। कांटों के बीच खिलखिलाता फूल देता प्रेरणा। कवि कहते हैं कि प्रकृति इंसान को प्रेरणा देने का अनमोल कार्य करती रहती है। वह मनुष्य के लिए प्रेरक है। जीवन में चारों ओर संकट रूपी कांटे ही कांटे होते हैं। ऐसे में व्यक्ति को उन कांटों के बीच से मार्ग निकालने की प्रेरणा खिलखिलाता फूल देता है। नेक्स्ट लाइन है, भीतरी खुट्टा आंखों के द्वार से आई बाहर।
कवि कहते हैं कि पीड़ित व्यक्ति के हृदय में जो विफलताजन्य घोर निराशा होती है, वह उसके नयनों के द्वार से आंसुओं के रूप में बाहर आती है। व्यक्ति को रोने के बाद राहत मिलती है, उसे सुकून का एहसास होता है। खारे जल से घुल गए विषाद मन पावन। प्रस्तुत कविता में कवि कहते हैं कि व्यक्ति की सारी अभिलाषाएँ पूर्ण नहीं होती है। जब व्यक्ति की अभिलाषाएँ पूर्ण नहीं होती है, तब वह हृदय से दुखी हो जाता है। ऐसे में व्यक्ति के पास आँसू बहाने के अलावा अन्य साधन शेष नहीं रहता है। वह आँसू बहाता है, जिस कारण उसके मन से सारी विषाद अपने आप घुल जाती है और उसका मन पवित्र हो जाता है। मृत्यु को जीना, जीवन विष पीना है जीती विषा। कवि कहते हैं कि जिसको जीवन मिलता है उसकी मृत्यु भी तो निश्चित होती है, फिर भी व्यक्ति को पास जीवन जीने की प्रबल इच्छा होती है। हर व्यक्ति जीवन से प्यार करता है। देखा जाए तो जीवन क्षणभंगुर है, फिर भी व्यक्ति इस जीवन रूपी विष को पीना चाहता है। वह मरना नहीं चाहता, लेकिन यह संभव नहीं है। अगली लाइन है, मन की पीड़ा छाई बन बादल बरसी आँखें। कवि कहते हैं कि व्यक्ति अपने मन में दुख को कब तक संभाल कर रख सकता है। आखिर में उसके हृदय की पीड़ा काले बादलों का रूप धारण कर लेती है और आंसुओं के रूप में प्रस्तुत होती है। तो नेक्स्ट लाइन है, चलती सात पटरियाँ रेल की फिर भी मौन। कवि कहते हैं कि व्यक्ति इस संसार में अकेला आता है और अकेला चला जाता है, कोई किसी का नहीं होता। दुख में व्यक्ति का साथ कोई नहीं देता है। जिस प्रकार रेल की पटरियाँ एक साथ तो चलती है, फिर भी एक दूसरे से मिलती नहीं है। उन्हें एक दूसरे से कोई सरोकार नहीं होता, वे सदैव मौन धारे रहती है। तो नेक्स्ट लाइन देखते हैं, सितारे छिपे बादलों की ओट में सूना आकाश। कवि कहते हैं कि आसमान में सितारे होते हैं, परंतु बादल छा जाने के कारण वे उसकी ओट में छिप जाते हैं और आसमान सूना हो जाता है। इस तरह मनुष्य जीवन भी होता है। व्यक्ति जीवन में कड़ी मेहनत करता रहता है, फिर भी भाग्य साथ नहीं देता है तो उसे कोई कर्मफल प्राप्त नहीं होता, जिससे वह निराश हो जाता है और उसका जीवन सूनेपन से भर जाता है। तुमने दिए जिन गीतों को स्वर हुए अमर। कवि कहते हैं कि ईश्वर से बढ़कर इस दुनिया में कोई अन्य शक्ति नहीं होती। ईश्वर ने ही इस व्यक्ति के जीवन रूपी गीतों को स्वर प्रदान किया है, यानी जीवन जीने की शक्ति प्रदान की है। यही कारण है कि व्यक्ति अपने कर्म के कारण ही दुनिया में पहचाना जाता है।
तो हाइक्यू की लास्ट लाइन देखते हैं। सागर में भी रहकर मछली प्यासी ही रही। कवि कहते हैं कि मछली सागर में रहती है, फिर भी वह सागर का पानी ग्रहण नहीं कर सकती, वह प्यासी ही रहती है। इसी प्रकार जीवन रूपी सागर में मानव रूपी मछली सब कुछ प्राप्त कर लेती है, फिर भी जीवन के अंतकाल में वह उन्हें छोड़कर चला जाता है। आखिर यह दुनिया का दस्तूर है। तो दोस्तों, आपको यह हाइक्यू कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको यह हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा तो Digital Kaksha इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना और लाइक भी कर देना। तो चलिए मिलते अगले वीडियो में।